आज का acupressure पॉइंट नोज़ के लिए है। नोज़ से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, जैसे सवेरे उठते ही बहुत छींके आना, नाक से पानी बहना या नोज़ ब्लॉक्ड हो जाना, ये सब में बहुत ही अच्छा ये काम करता है। और साथ में हम अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए भी acupressure पॉइंट देखेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख पा रहे हैं सुजोक के अनुसार हमारे अंगूठे पे ही हमारा फेस होता है और जो बीचों बीच हिस्सा है वो हमारे नोज़ का है और यहाँ पे हमारा थ्रोट का एरिया आ जाएगा। तो इस एरिए को आपको एक से दो मिनट के लिए डीप एंड सॉफ्ट मसाज कर लेनी है। जिनको भी सर्दी, खांसी या फिर लंग्स में कोई प्रॉब्लम होती है या मौसम चेंज होता है, देखते हैं आप बच्चे भी बीमार हो जाते हैं, उनकी इम्यूनिटी पावर कम हो जाती है, तो आप यहाँ पे जो देख रहे हैं हथेली पे, इस जगह पे मसाज करेंगे। अगर आपके पास में acupressure की टूल है तो आप इससे अच्छे से मसाज कर पाएंगे। इससे पूरा अंदर तक स्टिमुलेट होता है। तो फिंगर से भी आप कर सकते हो। डीप एंड सॉफ्ट मसाज करना है, खूब ज़ोर से भी नहीं दबाना है कि हमारे फिंगर्स में ही पेन हो जाए। तो ये आपको जो करना है दोनों ही हाथों में करेंगे। तो सुजोक acupressure के अनुसार हमारे हाथ में हमारे फेस एंड नेक का पॉइंट होता है। तो आप यहाँ पे पूरा फेस को भी कवर कर सकते हैं। इससे आप अपने फेस को यहाँ पे दबा रहे हैं, उसको एक से दो मिनट के लिए करेंगे। ये नेक नेक का एरिया हो गया। अगर आपको सोर थ्रोट की प्रॉब्लम है, गले में जो आपके दर्द रहता है, खाना खाने में प्रॉब्लम होती है, गटकने में, उसमें भी ये हेल्प करता है। ये हमारा लंग्स का भी पॉइंट यहाँ पे स्टिमुलेट हो रहा है पूरा। तो लंग्स को जब हम प्रेस करते हैं तो एक्टिवेट होने से जो हमारे लंग्स से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है उसमें भी बहुत हेल्प मिलती है। तो छोटे बच्चे को आप अपने हाथ से ही, जैसे कि दस से बारह साल के बच्चे हैं, छोटे हैं, उनसे आप हल्का हल्का वहाँ पे कोई भी ऑयल लगा सकते हैं। पेन रिलीफ ऑयल है, जैसे कि सरसों का तेल है, तिल का तेल है, या आयुर्वेदिक कोई भी तेल ले, ले सकते हैं और इस एरिया में मसाज कर सकते हैं। ऐसे ही सारी फिंगर्स में भी हमारे पूरे शरीर की रचना होती है। तो यहाँ पे बीचों बीच जो हिस्सा है ये हमारे नोज़ को रिप्रेजेंट करता है। सभी फिंगर्स पे आप नोज़ के पॉइंट को एक से दो मिनट के लिए स्टिमुलेट करेंगे। और ऊपर वाला हिस्सा होता है हमारे फेस का, यहाँ पे हमारा थ्रोट एरिया आ जाता है, ये चेस्ट एरिया आ जाता है और नीचे एब्डोमिनल का एरिया आ जाता है। तो बीच में जो हमारा चेस्ट एरिया है, लंग्स का एरिया है, यहाँ पे और ऊपर वाले भाग में हमको मसाज कर लेनी है। अगर आपके पास में रोलर है तो रोलर से कर सकते हो, अदरवाइज़ आप अपने फिंगर से कर सकते हैं। तो मैं आपको दोनों तीनों तरीके से बता रही हूँ कि जो भी आपके पास में है आप उससे कर सकते हैं। कुछ भी नहीं है तो आप अपने अंगूठे को सीधा वहाँ पे दबाएंगे और इसको सारे फिंगर्स पे करना है आपको। तो ये मसाज आप दिन में दो से तीन बार कर सकते हैं। और जिनको प्रॉब्लम नहीं है, जैसे नोज़ की या सर्दी खांसी की, लेकिन प्रिवेंशन के तौर पे सभी इसको ज़रूर यूज़ करें। यहाँ पे मैं ली हूँ सीड थेरेपी करेंगे हम। तो ये जो नोज़ वाले एरिया में हमने लगा दिया है एक साबुत मूंग।
तो आप ये बहुत आसानी से हमारे किचन में मिल जाती है। यहाँ पे आप सीड को लगा लें, ये नोज़ एरिया में हमने लगाया है। आप चाहें तो सारे फिंगर्स के नोज़ पॉइंट में भी लगा सकते हैं, अगर आपको नोज़ की ज़्यादा प्रॉब्लम है, नोज़ से रिलेटेड, नोज़ रनिंग है या फिर तो। और ये थ्रोट एरिया को हम मसाज करके यहाँ पे लगा देंगे फेनुग्रीक सीड। तो ये बड़ा एरिया है हमारा। तो डॉक्टर टेप में हमने मेथी के दाने अच्छे से चिपका लिए हैं और यहाँ पे लगा लिया है। तो ये लंग्स का एरिया, थ्रोट के एरिया को आप कवर करके यहाँ पे सब लगा सकते हैं। और ये आप अपने दूसरे हाथ में भी सेम करेंगे। आप चाहें तो एक दिन एक हाथ में, एक दिन दूसरे हाथ में भी कर सकते हो। अब ये जो सीड है कम से कम आठ घंटे लगे रहना चाहिए, कम से कम छः से आठ घंटे, ज़्यादा से ज़्यादा बारह घंटे। तो बेस्ट टाइम होता है रात को आप खाना खा रहे हो, उसके बाद में एक डेढ़ घंटे के बाद में आप सीड को लगा लें, मॉर्निंग में इसको निकाल दें। सीड को नेक्स्ट डे हम यूज़ नहीं कर सकते हैं, आपको फिर दूसरी सीड लेनी होगी। तो ये देखिए मैंने नोज़ का एरिया, थ्रोट का एरिया, लंग्स का एरिया तीनों को कवर कर लिया है। और ये करने से हमारी जो इम्यूनिटी है वो बूस्ट होती है। जो बार बार सर्दी खांसी ज़ुकाम की प्रॉब्लम है उससे आप निजात पाते हैं। प्रिवेंशन के तौर पे ज़रूर करिए, बच्चों को भी करिए। और ये जो हमारे फिंगर्स में है यहाँ पर भी है, तो आप इसको प्रेस कर सकते हैं। सेम ये हमारे दूसरे हाथ में भी है। तो जो आज का एक्यूप्रेशर पॉइंट था नोज़, थ्रोट एंड लंग्स के लिए था, जिससे कि आज बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है लंग्स से रिलेटेड या नोज़ से रिलेटेड। तो ये सभी पॉइंट्स को आप हाथ से प्रेस करिए और वीडियो अच्छी लगती हो शेयर करें, बहुत ही अच्छा आपको इसका रिज़ल्ट मिलने वाला है।